दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev में। तो दोस्तों, सीएम यानी कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने लिया है निर्णय कि अगले महीने होंगी विश्वविद्यालय की परीक्षाएँ। अंतिम वर्ष की पहले होंगी, पूर्ववर्ती वर्षों के विद्यार्थियों को क्रमोन्नत कर बाद में ली जाएगी परीक्षा। तो दोस्तों, ये निर्णय लिया गया है जयपुर राज्य सरकार ने विभिन्न विश्वविद्यालयों और उनसे संबद्ध कॉलेजों, तकनीकी विश्वविद्यालयों और पॉलिटेक्निक कॉलेजों की परीक्षा। तो यहाँ से विश्वविद्यालय का तात्पर्य है या यूनिवर्सिटी नहीं है, यूनिवर्सिटी के अंतर्गत जो कॉलेजेस आते हैं वो भी इसमें शामिल है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जरूरी व्यवस्थाएं करने के निर्देश दिए हैं। संबंधित विश्वविद्यालय और तकनीकी विश्वविद्यालय परीक्षाओं का विस्तृत कार्यक्रम जो है वो जारी करेंगे। सीएम ने कहा कि स्नातक और पीजी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि जो बीए बीएससी बीकॉम होते हैं या फिर एमए एमएससी एमकॉम होते हैं, उन सब की अंतिम वर्ष की परीक्षाएं सबसे पहले कराई जाएंगी। प्रथम और द्वितीय वर्ष के विद्यार्थियों को प्रोविजनल रूप में अगले वर्ष में जो है प्रोविजनल रूप से जो है अगले वर्ष में क्रमोन्नत किया जाएगा। प्रोविजनल मतलब एक प्राथमिकता के आधार पर आप नॉर्मली उनको माना जाएगा, फिर जो है परिस्थितियाँ अनुकूल होने पर उनके एग्जाम्स लिए जाएंगे। तो जैसे मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल बताने जाऊँ तो देखो, कई बार बच्चा जो है ग्यारहवीं में होता है, एग्ज़ाम हो चुका होता है बट रिजल्ट नहीं आया होता और उसको अगले वर्ष में मान लिया जाता है। ऐसा ही छोटा सा उदाहरण ये होता है कि आपने बीएसटीसी का जो एग्ज़ाम दे के आप सेलेक्ट हो चुके हैं, ट्रेनिंग कर रहे हैं और फिर भी आप थर्ड ग्रेड का एग्ज़ाम दे सकते हैं प्रोविजनल रूप में। तो इसको कहते हैं प्रोविजनल रूप। तो प्रोविजनल रूप में उनको जो है मानक रूप में उनको मान लिया जाएगा कि वो है अगले वर्ष में, और फिर जब भी परिस्थितियाँ ठीक होंगी कि हाँ ये बड़े बड़े एग्ज़ाम्स करवाए जा सकते हैं, क्योंकि बहुत बड़े स्तर पे होते हैं, बहुत भीड़ रहती है इसमें, तो जब करवाएंगे तब उनको फाइनली मान लेंगे, तब तक उनको अगले वर्ष की पढ़ाई उनकी नहीं रुके और पढ़ाई चालू रहे। परिस्थिति अनुकूल होने पर देखो, अब ये फाइनल ईयर की ज़रूरी क्यों है, क्योंकि देखो जैसे जैसे M A M com M S C जो है मास्टर की जो डिग्री है, तो उसमें तो क्या है कि फाइनल का नहीं भी कराएंगे तो भी कहाँ जाना आगे यार, सत्रह क्लास पढ़ के भी कहाँ चले जाओगे, तो उनका तो कुछ नहीं है। लेकिन स्नातक जो होती है यानी कि B A B S C B com जो होता है उसका फाइनल ईयर का ज़रूरी है, क्योंकि फिर आगे उनको जो है मास्टरी में भी अगर कोई प्रवेश लेना चाहता, बहुत कम लोग लेते हैं बैचलर की डिग्री के बाद मास्टर की डिग्री की ओर जाते हैं, लेकिन फिर भी जितने भी जाते हैं वो कैसे जाएंगे, तो फाइनल ईयर के ज़रूरी है। बाकी सबके जैसे जैसे, क्योंकि उनको रहना तो वही है, वह फर्स्ट ईयर वाले सेकेंड ईयर में जाएंगे वहीं रहेंगे, सेकेंड ईयर वाले फाइनल आएंगे वहीं रहेंगे, जो M A M com M S C होते हैं उनके जो प्रीवियस वाले हैं वो फाइनल ईयर में जाएंगे, तो भी रहने तो वही हैं, तो उनका तो चलो बाद में एग्ज़ाम ले लेंगे, अपने अपने घर में ही बैठे हैं, तो इसीलिए जो उनके बारे में कोई जल्दबाजी नहीं है। दूसरों की जल्दबाजी इसलिए कि उनको चेंज करना है। और तकनीकी विश्वविद्यालय में भी बी टेक, एम टेक और एम बी ए तथा पॉलिटेक्निक अंतिम वर्ष की जो परीक्षाएं हैं वो जुलाई में होंगी। इनके पूर्ववर्ती वर्षों के विद्यार्थियों को अगले वर्ष में क्रमोन्नत करके परिस्थितियां सामान्य होने पर परीक्षाएं कराई जाएंगी। तो जब भी परिस्थितियां ठीक होंगी तब एग्ज़ाम ले लेंगे, फिलहाल उनको अगले वर्ष में जो है प्रोविजनल रूप में मान लेंगे।
जो प्रवजन, इसको प्रोविजनल का जो तात्पर्य है वो प्रवजन। कई बार आपको पता होगा एक माइग्रेशन सर्टिफिकेट देते हैं जब आप टेंथ या ट्वेल्थ करते हैं स्कूल से, तो उनको बोलते हैं प्रोविजनल सर्टिफिकेट या प्रोविजनल माइग्रेशन सर्टिफिकेट, यानी कि जो है प्रवजन जो है आपका स्थानांतरण प्रमाण पत्र या फिर प्रवजन रूप से जो है, यानी कि टेम्परेरी एक मानक तौर पे उसको माना जाएगा, बाद में जो है उसको फाइनलाइज किया जाएगा। तो वैसे ये मामला प्रोविजनल, जैसे कई बार डिग्री चाहिए होती है, किसी की नौकरी लग जाए तो डिग्री चाहिए होती है तो प्रोविजनल डिग्री देते थे, प्रोविजनल डिग्री ऑफ बीए या एमए जो भी है। तो क्योंकि जो डिग्री होती है उसको तीन से चार साल लगते हैं डिग्री पूरी, मतलब आपकी जो क्लास जैसे आपने एमए कर लिया तो उसके बाद तीन या चार साल लगेंगे आपकी ओरिजिनल जो है डिग्री बन के आने में। अलग अलग यूनिवर्सिटी का अलग अलग नियम है, तो ऐसे उतना समय लगता है। तो उससे पहले क्या होगा, अगर ज़रूरत पड़ गई किसी की जॉब लग गई तो ज़रूरत पड़ गई उसको डिग्री की, तो क्या करेगा, तो प्रोविजनल डिग्री काम आ गई। ठीक वैसे ही एक मानक रूप से प्रोविजनल डिग्री जो होती प्रवजन रूप से जो है वो इसमें काम आएगी और जो उसी रूप में इनको माना जाएगा। और ऐसे करके जो है ये एक प्रोग्राम सेट किया गया सरकार की ओर से। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो कीजिए लाइक और शेयर कीजिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you very much for watching. धन्यवाद, नमस्कार।